कर चले हम फिदा जानतन सातियों अब तुम्हारे हवाले वतन सातियों सास थमती गई नब्स जमती गई फिर भी बढ़ते कदम को न रुकने दिया मसकार फ्रेंस एक बार फिर से आप सभी का स्वाधत है मारे इस यूटूब चैनल में दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ दोस्तो अगर आपको ओनलाइन अंडिंग में इंट्रेस्ट है अगर आप रोज के 100-50 रुपए दोस्तो तीन सो रुपए तक रोज के फ्री कमाना चाहते है पेटेम कैस तो आपको डिस्क्रिप्शन में दो लिंक मिल जाएंगी एक वाट्सेप ग्रूप है और एक टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी आप दोनों को जोईन कर लिजी अगर आपके पास वाट्सेप आपको जोईन करने से होगा कैप्रेंस आपको वहां पर मैं अच्छी एप्लिकेसं दूगा अर्निंग वाली जिसे आप जो है सव से पचास रुपए फ्री का पेटेम कैस रोज कमा पाएंगे इजिली तरीकी से रोज का आपका खर्चा जो है निकल जाएगा तो दोस्तो च दो कि जो है सासक बावर ने ऐसा हुआ था जो है एधा में राममंदिर बना ठाज परावण जिसका नाम था बाबर तो बाबर ने क्या क्या था उसरा मंदिर को तुड़वा के वहाँ पर बाबरी मस्जिट का निर्मान करवाया था और जब ये बीट में फिल लडाई हुई वहाँ पर लोग हिंदू और मुस्लिम में बैवनस्ता फैली और उसके बाद जाओ तो वहाँ से उसकी मतलब लडाई चलने लगी अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि वो जो लडाई थी वो अब खतम हो चुकी है जिस तरह के से आप लोगों देखा कि मानिर प्रधान मंत्री नेंड मोदी ने जो है इसका फैसला बिलकुल ही साफ कर दिया जो है बाबरी मस्जिद के लिए दस एकर की जमीन जो है प्रधान मंत्री नेंड मोदी ने दी जहां पर बाबरी मस्जिद बनने के लिए और रामंदिर जो है वहीं पर बनेगा तो यह बहुत ही अच्छा फैसला किया और इस फैसले से फरमानी नाज भी बहुत काफी खुस गए लेकिन दोस्तों यह फैसला जो है मोदी दोरा जो किया गया मानिन रहेंद मोदी प्रिधान मंत्री के दोरा किया गया अगर आप इस फैसले से काफी खुस हो तो इस वीडियो को ज्वारा से जैदा लाइक करिये और अगर अभी तक आपने हमारे स्चीनलों को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्द से सबस्क्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि और ऐसे ही नए नए वीडियो आपको में चाहिए